कि अधुर्ण स्टार्ट किया जाए यह सबसे पहला कर ने पादन में कि स्टार्ट किया था है उस जसे जुरूररी है पढ़ना सबसे पहले और जिसका नाम था प्यूर सब्स्टेंज का बेसिक फंडेमेंटल आपने निप्टाया था बहुत सारे नौट पॉइंट हमने पड़े हैं जो बहुत जरूरी होंगे इन डाग्राम को समझने के लिए जो डाग्राम इस चैप्टर में अब हम पड़ेंगे चले तो देखो डियर वैसे तो बेसिक अल्मोस्त आप सभी फिनिस करी चुके हैं मैं आपको कल काफे को समझाया था अब एक छोटा सा नौट और देख लेयां एक छोटा सा नौट और देखें नौट का पहला पॉइंट जनरली देखो ज़्यादातर हम यहां पे बात करेंगे वोटर की तो अगर आप वोटर की अगर बात करें तो आपने देखा था कि वोटर का प्रेशर अगर बढ़ाएंगे तो बोइलिंग पॉइंट बढ़ेगा और लाटेइन सीट की रिक्वार्मेंट घटेगी और प्रेशा बढ़ाते बढ़ाते एक प्रेशर ऐसा आजाएगा जिस प्रेशर पी लाटेइन तो देखो अब वोटर में एक चीज हो रहा है वोटर का फ्रीजिंग पॉइंट किया है वोटर का फ्रीजिंग पॉइंट अगर बार की बात करें तो जिरो डिग्री सेटिगेट होता है at atmospheric pressure तो atmospheric pressure पर बाप करेंगे तो water का जो freezing point है वो 0 degree centigrade होता है या 0 degree Celsius चले तो देखो अब water का जो freezing temperature होता है freezing temperature को ही melting temperature भी कहते है freezing temperature को ही melting temperature भी कहते है पानी बर्फ किस temperature पर जमेगा 0 degree पर तो पानी पिंग लेगा भी 0 degree पर या या नि तो freezing point और melting point हमेशा same होते है right freezing point और melting point हमेशा same मिलेंगे अब देखोड़ यहाँ पर क्या था कि अगर आपने pressure को increase किया तो pressure को increase करते ही जो boiling temperature का TV वो increase हो गया था यानि पानी का pressure अगर ज्यादा है वो ज्यादा degree पर बोईल होगा था या नहीं अब वो ज्यादा degree पर बोईल होगा कुछ ऐसी कहानी थी जो हमने पड़ी थी चलबने पड़ी है यह तो boiling point की कहानी है अब थोड़ा freezing point की बात करते हैं basically अगर water के आप और यहाँ पर क्या है freezing जो उसका freezing temperature है वह बटने लगता समझा ना इसका मतलब क्या है कि at one bar अगर one bar pressure की बात करें one bar की आप 1.01325 बार राइट तो अगर one bar की बात करें तो freezing point क्या है 0 degree centigrade है समझा अगर दो बार pressure कर देंगे तो और कम पर जमेगा और कम का मतलब कोई negative Celsius, degree Celsius हो जाएगा कोई negative Celsius हो जाएगा 0 से कोई कि minus के x degree Celsius 0 से कम गए लोगी 2, 4, 6, 8 अगर तीन बार कर देंगे तो समझा ना और negative में चला जाएगा कि यहने minus के y degree centigrade इसका मतलब यह है कि अगर pressure आप बढ़ा रहे है देखो नीचे की side में आ रहे हैं तो pressure बढ़ रहा है परा तो जो freezing point है वह है गट रहा है यह पानी का खेल समझा पानी बढ़ा बत्तमीज material इस तरीके को वैवार करता है जबकि पानी को छोड़के जितने भी other liquids है यह जितने भी other material है उनका pressure बढ़ाने पर boiling point भी बढ़ता है और freezing point भी बढ़ता है समझा ना अगर pressure आप बढ़ाएंगे तो boiling point भी पानी का भी बढ़ता है और सब का भी बढ़ता ही है तो freezing point में अलग है basically जो water आव करी चीजों में अलग है जैसे density में आपने देखा महां भी डिफरेंस आगया था तो असलिए पानी का pressure अगर बढ़ाएंगे तो freezing point गठता है जब कि other than water जीतने भी materials है जीतने भी liquids हैं और सब का pressure बढ़ाने से freezing point भी बढ़ता ही है boiling point की तरह है समझा है यह नहीं तो यह बात आप ज्यान रखेंगे फैकुलेरिटी है यानि अनोखी बाते हैं जो water के अंधर ही मिलती है water एक अपवाद के तरीके से काम करता है यानि पूरी जंता एक तरफ और इसका रवया एक तरफ यह अपने style में चल रहा है यह नहीं तो असलिए अलग है तो असका मतलब सर जी water का water का pressure अगर आप increase करेंगे तो जो freezing point है या freezing temperature कह सकते हैं आप इसे वह decrease होगा यह एक special है अपवाद के तरीके से काम कर रहा है जब कितर बात करें other than water other than water यानि पाने को छोड़के जितने भी liquid है उन सभी मेंगर आप बात करें समझा तो उनका pressure अगर आप बढ़ाएंगे तो उनका freezing point भी freezing point भी बढ़ेगा राइट और सभी liquid में ऐसा होता है तो तो यह पहला point हमने देखा है चले बच्चोब इसके बाद एक दूसरा point आप मुझे बताएंगे अब देखो डियर एक तो मानलो मेरे पास liquid है और एक मेरे पास wrapper है मानलो मेरे पाँ पानी है पानी और पानी मतलब liquid यानि जो एक टू है water वो liquid phase में भी होता है गरम कर दो तो वैपर phase में मिल जाएगा तो दो है liquid है और वैपर है समझा ना अब देखो सर जी आप एक बात जानते है समझा ना कि अगर आप pressure को बढ़ाएंगे तो pressure बढ़ने से हमेशा compression effect आता pressure बढ़ने का मतलब कौन साथ expansion effect या compression effect तो always compression effect pressure बढ़ने का मतलब होता है compression effect हाई या नहीं और जहाँ पर compression effect आएगा guarantee वहाँ पर molecules दबेंगे और जब molecules दबेंगे तो उनके बीच का gap कम होने की तरफ दोडेगा तो density बढ़ने की तरफ दोडेगी हाई या नहीं तो अश का मतलब जो density है समझा ना क्या वो increase होना चाहेगी चले अश करेंगे तो इनकरीज होना चाहेगी कोई बात नहीं समझार अश करना तो अश करेंगे तो compression effect के वजे से molecule का बीच का gap गटेगा तो जो certain mass आपने लिए रखा है उसका volume भी गटेगा density बढ़ेगी तो volume गटेगा है या नहीं क्योंकि दबने का मतलब क्या हता हि और compress होना या नहीं है वाल्यम का कम होना अरे बॉलुम की बात करें तो सर जी volume का होगा गटेगा तो प्रेशर अगर बढ़ाओगे तो प्रेशर बढ़ाने का मतलब होता है compression effect और compression effect की वजे से volume हमेसा घड़ता है और density मेशा बढ़ती है, अरे बोलो, चलिए, अब इसके बाद बात करके temperature की, आप pressure के जिन अगर किसी भी चीज का temperature बढ़ा रहे हैं, तो जब आप temperature बढ़ाते हैं, तो क्या molecule के बीच के molecule excited हो जाते हैं, और molecule अपने बीच के gap को बढ़ाने की कोशिस करते हैं, तो जब temperature बढ़ करने की का temperature के बढ़ने से हमेशा चीज एक्सपांच होते हैं जा है लोहा है, गरम करो को तो एक्सपांच होगा, घंडा करो के तो शरिंक होगा, तो जब किस चीज का temperature बढ़ाते हैं, तो क्या जाज़तार expansion effect देखने को मिलता है, यह, चाहे liquid या वैपर हो कोई भी हो, temperature बढ मॉलिकूल के बीच का gap बढ़ता है, जब temperature बढ़ाते हैं, जब मॉलिकूल के बीच का gap बढ़ेगा, तो guarantee जो volume है, क्या वो increase होगा, और जो density हो है, decrease होगी, मॉलिकूल के बीच का gap बढ़ेगा, तो density कम होगी, volume बढ़ेगा, अरे, है यह नहीं, तो यह पुरिजैसे के density मॉलो, मास कॉंस्टेंट लेके चल जाओ मैं, कि मालो, 2 kg, गर मैंने लिकुडिय वैपर ले जख्ञा, तो 2 kg है, आप इसी 2 kg मास का volume कभी जाधा, और कभी कम होगा, तो जब volume जाधा है, तो जब volume जाधा है, तो density कम है, जब इस 2 kg मास का volume कम है, तो density जाधा है, है यह नहीं, तो इस बात को हम यहाँ पर देख रहे है, तो बताओ, दूसरा point समझ आया नहीं, जब से समझ लेना, अब आपके examine करूँगा मैं, समझ आ न, यह समझ आ गया, पूछूँगा आप से मैं, कि अब यह बताओ, फिर अगर यह समझ आ गया, तो क्या होगा, अब यह बताओ, फ वैपर का pressure बढ़ाओगे तो volume घटेगा, और वैपर का temperature बढ़ाओगे तो volume बढ़ेगा, समझ आ न, चलिए, अब देखो, यहाँ पर कहानी क्या है, समझ आ अब तीसरे point के, अब मानलो मेरे पास liquid है, समझ आ न, और इस liquid का, मैंने pressure भी बढ़ाया, और साथ में temperature भी बढ़ा दिया, दोनों काम कर दिया मैंने एक साथ, समझ आ न, मैंने liquid का pressure भी बढ़ाया, और temperature भी बढ़ा दिया, समझ आ न, liquid है ये, तो ये दोनों काम करने के बाद, इसके volume पे overall effect किया पड़ेगा, overall, यानि कुल मिला के, तो volume पे overall effect किया आएगा, increase का या decrease का, बस ये जानना चाहता हूँ मैं, जो इसका volume है, भाई, इसका अमालों कोई liquid हमारे पास था, उसका pressure भी बढ़ा दिया, और temperature भी बढ़ा दिया, राइट तो इसका मतलब आपने कुछ ऐसा कर दिया, कि suppose एक कुछ cylinder है, और इसके अंदर, यह कोई यहाँ पे आपने पानी भर दिया है, यानि liquid, यानि पानी की बात करेंगे ज्यादे तरहां, और यहाँ पर एक piston लगावाए, इसमें, समझाँ ना, तो देखो, अब इस piston के उपर चड़के खुद बैठ जाओ आप, और दो चार दोस्तों कोड़ ले आओ, जब piston के उपर आप जाएंगे, तो piston नीचे को दबेगा, तो पानी का प्रेशर बढ़ जाएगा, तो यहाँ से उपर से जैसे आपने प्रेशर लगाया तो प्रेशर बढ़ गया, आपनी का ओर नीचे से आग लगा दी, तो ऐसा काम करर रहा हूं, उसका मतलब नैगा, समझाँ ना, कि नीचे से लिकूप्वीड का टैंसर भी बढ़ रहा है, ऊपर से प्रेशर बढ़ आदी आपने, वजन रखके, तो यह चाम कर रहे हैं, यहा तो वॉल्यूम पे ओवरॉल इफेक्ट किया होगा वो ओवरॉल इफेक्ट मैं जानना चाहा रहा हूँ तो इसके बाद एक वैपर है मेरे पास अब इस वैपर का मैंने प्रेशर भी बढ़ाया और टैमप्रेचर भी बढ़ाया दोनों बढ़ा रही है तो इसके वॉल्यूम पे ओवरॉल इफेक्ट किया आएगा वो भी बता दो यानि स्वार मैंने सिलिंडर के अंदर वैपर बर रखी यानि ये कोई सिलिंडर है और यहां पर ये वैपर भरी हुई है ये कोई वैपर यहां पर भरी हुई है और उपर से कोई फोर्स लगाया तो प्रेशर बढ़ गया और नीचे से तो मिट्टी तेल की डब भी रखके यहां पर आग लगा दी समझा ना तो देखो वैपर गरम भी हो रही इन थैंसर बढ़ रहा है और प्रेशर भी बढ़ रहा है अब यहां पर अवर्ल इफेक्ट किया पढ़ेगा वॉल्यूम के पर वो बताओ और यहां पर अवर्ल इफेक्ट वॉल्यूम के पर किया होगा वो बताओ बढ़ेगा यह घटेगा यह बताना है इनक्रीज क्या डिक्रीज का तो देखो सर्जी जरा एक बढ़ा बताओ समझा ना आग तो आग है समझा ना किसी को छोड़ने वाली नहीं है अब प्रेशर के अगर बात करें तो यह लिक्विड बढ़ावा है मालोब पानी बढ़ाया पानी अब पिस्टन को तुम चाहिए कितना है विली दबा देना क्या पिस्टन नीच आएगा पानी में क्या दबने कैपसिटी होती है यह लिक्विड है तो सका मतलब यह लिक्वड पे मुझा अज़र आ रहा है के प्रेशर के बढ़ने का पोई ज्यादब असर प्रेश्र का बढ़ना मतलब होप्रेश सह कोई ज़्यादा अफर हलका फुलका प्रेशर नहीं चाहिए हैवी प्रेशर भी बढ़ा देना तब इसका कुछ उखाड नहीं सकते लिक्विड ज़्यादा कॉंप्रास होते ही नहीं है है यह नहीं है यह सिलेंडर पट जाएगा जाद आभी प्रेशर लगाओगे प्रांति यह कॉंप्रास होने को तयार तो पाने में जीदार ही है कि प्रेशा बढ़ाने का कुछ ज्यादा असर अगर प्रेश्टन आया भी नीचे तो माइक्रों में मुस्किल से कॉंप्रास होग अगर्णिजिबल तो तो असका माल प्रेशा बढ़ने का लिकविड के ऊपर कोई सर नी पढ़ रहा है कि देख कितना अभी प्रेशर लगा लिए उमके कोई सर नी पढ़ रहा है प्रेश्टन नीचे लाने की कोसिश कर रहा एक अधा जिसका नाम एंजिनियर है ना और अर प्रेशर देख भाई आग तो जब नीचे देखा अब है बहुत नीचे तो आ गया तब असना बंद कर दिया अ गधर में तो गर्में है है उजा नीचे आज लगेगी तो high temperature flame का पाने के मलकूल का low temperature है तो पाने के मलकूल का लोग तेम्प्रेचर है तो पाने के मलकूल यह क टोटिये मर्जी निपूर्ष्ती यह मॉलीकुल के गरम होना चाहते हो नीचे में हूं आग। कि अरे बोलो कि ऐसा पुछेंगे क्या आग लगे तो शर्जी अधा ना मॉलीकुल गारेंटी के साथ में अपनयाप गरम हो जाएंगी समझा ना? और जम मलीकुल गरम होंगी तो फोगारिन्टी है हीट अपजोब करेंगे? अब हीट तो हीट है, वो बकसने वाली नहीं है जैसे ही मलीकुल अपजोब करेंगे तो गारिन्टी ए कुछ ना कुछ जरूर बढ़ेगा चाहिए प्रैसर कुछ भी कर ले तो प्रैसर बढ़ने का तो इफक्ट साहिड पढ़ने ही रहा था लिक्विड के उपर पाथो टैंप्टर बढ़ने का एफक्ट जरूर पढ़ेगा अधिस को मतल पुर बताईये यहां पर टाकत्वर कोन अध्र टाकतवर हुआ तो लिकुड केस में कौन ताकतवर हुआ यॉन ए और टैंप्रेचर अगर ताकतवर हुआ तो टैंप्रेचर की मर्दी है वल्यूम को बढ़ा जो पार्टी पावर में है अब उसी की चलेगी पाव में कौन आ गिया temperature लिक्विड के लिक्विड स्टेट में कौन है जैसे उत्राकंड स्टेट में भाजपा लिक्विड स्टेट में किसी सरकार है तो टैम्प्रेटर अगर बढ़ा है तो वॉल्यूम को बढ़ने से कोई भी रॉक नहीं सकता अरे बोलो pressure के बढ़ने से अगर इतना micron में घटा है ना to temperature के बढ़ने से इससे ज़्यादा बढ़ जाएगा to overall effect की आएगा temperature की मर्द झेलेगी माँड़ अगर temperature बढ़ा तो guarantee के साथ में volume बढ़ेगा सही बात आया नहीं guarantee के साथ में volume बढ़ेगा तो सर जी यहाँ पर क्या है, overall effect आजएगा, increase अगर आप liquid का pressure और temperature दोनों increase करेंगे न यानि liquid का पहले से ज़्यादा temperature पर है liquid और पहले से ज़्यादा pressure पर भी है तो guarantee है फिर overall जो volume होगा, increase हो जाएगा अरे बोलो, overall volume क्या हो जाएगा, increase जाएगा, पर इसका मतलब सर जी मैं कह सकता हूँ, कि pressure ने तो volume को गटाना चाहा, temperature ने वोल्यूम को बढ़ाना चाहा, पर तो अगर यह जितना गटाता उतना ही बढ़ाता, तो overall effect जीरो होता, परन्तु ऐसा नहीं होगा, क्या हो नहीं होगा, क्याँआँएगा, उपर प्रेसर की चल नहीं ना दिया एक भी ये बोलता है रहा गया मैं बहुत दबा रहा हूँ वोल्यूम करना चाहता हूँ बर चाहत की चाहत ही रहा गया और ये अपना काम करके निकल गया क्योंकि इसका था वोल्यूम बढ़ा ना बढ़ा दिया था यह नहीं? तो in case of the liquid, the effect of temperature is more than the pressure था ना? तो ऐसे एक टेखनिकल लामज मिली खेंगे, in case of the liquid, in case of the liquid, the temperature is dominant, temperature is dominant over the pressure. प्रेशर के उपर हावी हो गया तेम्प्रेशर ओर दा प्रेशर आयोप आपको 50% समझाया होगा बता कि तीसरा पोनिक है 100% तब समझायागा जब मैं बात व्याफर की कम्प्लीट कर लोंगा कभीगी साही को समझने के लिए गलत का साहा लेना पढ़ता है गलत पता है तो भी तुम सही पताने की जवरात कि नहीं है और सही पता है तो तुम खुल पाता है जो गलत क्या है और यह खुश्क अब गैया तो गैस असिस्टेट Arya जब पहली गैप इतना होता है अब जब पहली गैप इतना है तो और गैप बढ़ाने की कुछ कपसिटी बची है अब यह तो पहली कन्या कुमारी पर जाके बस गए अब और ही क्या निकालोगे ने बोर्डर पर अरे समझाई या नहीं तो कापसिटी की बात करोगे तोड़ा सा लॉडिकल ठिंकिंग लगाओ के गैस तो यार गैस है पहले ही मुलिकूल के बीच में गैप रूड की और राजस्थान का है तो और कितना दूर बेंजोगे ने और गैप बढ़ाना चाहोगे और चाहोगे भी तो अब इनके अंदर कापसिटी जाड़ा बचिए गैप बढ़ाने की हम तो पहले दूर दूर पढ़े हैं यार कम से कम दरसंत हो जाने दो हमारे दोस्त के अरे है या नहीं तो असलिए वैपर के मालिकूल के बीच में तो गैप बहुत जाद है अगर गैप ऑल्रीडी जादा है समझा ना तो गैप बढ़ने के चांस कम घटने के बहुत बचे हैं समझा रहे बढ़ने के चांस कम घटने के बहुत बचे हैं क्योंकि दूर या जाद आया ना है एक अरे समझा आ तो वही बात है तो असलिए अगर वापर के केस में देखो तो अगर यहां पर प्रेशर बढ़ाएंगे अगर यह फोर्स बढ़ाएंगे तो प्रेशर बढ़ेगा जैसी फोर्स लगाया तो प्रेशर भाणा यह ज़िए ददाग से पृष्टर ने अइटाब अभी बढ़ा ऑगर बटाओ तो अपर के मोल पूल गरम होगे गरम अगे बार पिश्ट्न उपर जाएगा अजा बढ़ानें कीले प्रिया तो नीचे जाद आएगा क्याकि already gap इतना ज़ाद है temperature बढ़ाओगे तो gap बढ़ेगा पर उतना तेजी से नहीं बढ़ेगा जितना तेजी से घट सकता था pressure के बढ़ाने पर तो बीच का gap जो change होगा वो ज़्यादा sensitive है pressure के respect में और कम sensitive है temperature के respect में यानि temperature बढ़ाओगे तो molecule के बीच का gap बढ़ाना चाहेंगे तो वैपर के molecule बीच का gap बढ़ा भी लेंगे कोई दिक्रत नहीं है तो जब pressure बढ़ेगा तो pressure कहेगा gap घटाओ तो कसे ज़्यादा घटने के chance है है या नहीं तो उसका मतलब वैपर के case में किसका effect जादा पढ़ रहा है pressure का या temperature का अब दिमाख ने conclude किया ना logic या फील हुई थोड़ा सा के हाँ वैपर के case में pressure ही जादा सर डालेगा तो उसलिए temperature बढ़ाने के इतना सर नहीं पढ़ेगा volume पे जितना pressure बढ़ाने का पढ़ जाएगा समझा ना तो असका मतलब बताईए इस gas state में किसके प्रेशर कार्बने की प्रेशर के temperature की प्रेशर की इसका मतलब यहां पे आप कहेंगे कि इन केस ओप दा वैपर या इन केस ओप दा गैसे दा प्रेशर इस दोमिनेंट ओवर दा तेम प्रेशर देखो वह उल्टा था है यह नहीं वहां टैंप्र हावी हुआ था यहां पे प्रेशर हावी हो गया तो प्रेशर भी बढ़ाया तो टैंप्र बढ़ाया तो यह वोल्म को बढ़ाना चाहेगा प्रेशर बढ़ाया वोल्म क तो यहां से सर जी हम conclude कर सकते हैं और आम अब यहां पे कह सकते हैं कि जो overall volume है वो के आओ जाएगा गट जाएगा अब यहां पे ध्यान देना decrease यानि गटना यानि यहां पे लिख सकते हैं आप डिक्रीज तो देख़़िये लेक्विड का भी pressure temperature दोनों बढ़ाया वैपर का भी pressure temperature दोनों बढ़ाया यहां भी गटा नहीं बढ़ाया ही है तो फिर देखो इसका overall volume गटा है और इसका overall volume बढ़ा है समझा ना तो कारण क्या है कि liquid का pressure तो टैंपर दोनों बढ़ाने पर volume बढ़ा है कारण क्या है because in case of the liquid the temperature is dominant over the pressure याने liquid की case में temperature हावी हो जाता है pressure के उपर तो temperature की चल रही है और temperature बढ़ा है तो volume बढ़ाना चाहता है यहाँ pressure हावी है तो हम यहाँ पर कह लिखेंगे के in case of vapor vapor करें या gas करें एकी बात है esteem करें एकी बात है न in case of vapor the pressure the pressure is dominant dominant का मतलब हावी हो जाना pressure हावी हो गया dominant over the किसके उपर over the temperature बता है बच्चो बात यहां तक कि समझ आई है नहीं है यह दो बड़े important है अगर यह नहीं पता तो तुम्हारी जिनकी आर्थक जंड है मैं गारेंटी बे सकता हूं जो है करेंटी धीवीयो टीोटीस डीयाग्राम तुमने पड़े है ना वो लाइन इद्र को क्या हों जा रही हो इस लिए नहीं पता चलता क्या क्या आपकि आप कोन सट ही मालूम समझ आया नहीं किलियर कट अरे बोलो चले बच्चो तो ये पोइंट हमारा खतम हुआ अब हम पूरा तैयार हैं डाग्राम्स को स्टेडी करने के लिए क्या कि इस प्यॉर सबस्टेंस वाले चैप्टर में जो सबसे इंपोर्टेंट, highly important जो टीज है वो केवल और केवल डाग्राम्स है शमझा ना? उन्हों डाग्राम्स को स्टेडी करना है और क्वेस्टन उन डाग्राम्स से धड़ा धड़ बठते हैं कॉम्पूटिशन में और वहां से क्वेस्टन तो आते ही हैं पर बात यह है कि जो आरेसी और पावर प्लांट सब्जेक्ट है उन्हें अंडरस्टैंड करने के लिए इन डाग्राम्स की ज़रत पड़ती है तो अगर यह ना समझा है तो उनकी क्रेश्टन तो ही नहीं पाएंगे पर दूसरा आरेसी पावर प्लांट भी समझ नहीं आएगा कि समझा रहे हैं कितना बड़ा इंपोर्टेंस है तो इसलिए इनके उपर मास्ट्री होना जरूरी है समझा न अगर आप पावर प्लांट भी जड़ तक जाना चाहते हैं ठेक है और वही हमारी त्यारी है इसलिए कोई कसर नहीं चोड़े हैं बिल्कुँ जीरो से लेके चलाओ तो है चलdzy सर्धी तो अब इसके बाद यह सभी fundamental हमने फिनिस कर लिए हैं अब इसके बाद अब हम पड़ेंगे important diagrams important diagrams important diagrams चले तो देखो डियर अब यहां पर important diagram क्या हूँगे देखो जेनरली यहाँ पर जो डियाग्राम के बात करेंगे वाटर के रेस्पक्ट में करेंगे किसके वाटर के रेस्पक्ट में करेंगे क्योंकि मेन मुद्दा हमारा वोटर है पर तो जो डियाग्राम साएंगे न हम भले ही वोटर के एक्जामपल लेके उन्हें ड्राइव करेंगे पर बात ही है कि जैसे हों का थोपड आएगा वह अधर लिक्विड के भी अल्मॉस सेम है तो असलिए यहां पर को टेंशन लेने के ज़रत नहीं है यह डियाग्राम ले वाटर के लिए भी ऐसे जाएंगे और अधर लिक्विड के लिए भी ऐसे जाएंगे अरे समझ आ ना बस ले वाटर के लिए अग्जम्पल लेंगे पहरे बच्चों अब वाटर के बात होए तो वाटर की कई थर्मोडानिमिक प्रोपर्टी होंगी जैसे जो वाटर है समझा न और यहां पर इस चैप्टर में आप करते क्या है वाटर को कैसे स्टेडी करेंगे रे वाटर की फेज चेंज करेंगे एस चैप्टर में केवल और केवल हम मौसली फेज चेंज की बात करते हैं और जैसी फेज चेंज होगा अलग-अलग प्रैसर पर फेज चेंज करेंगे और जानते कि फेज चेंज प्रोसेस हमें साइसो बारी होता है तो पहले वन बार पर हम फेज चेंज करे से तरीके देखेंगे देखेंगे प्राइसर वॉल्यूम किस तरीके से चेंज हो रहा है उझनल बौलो खुिर तो यह जो डियाग्राम साथ हमें हैं फेज चेंज के दोरान कि से ड़ां कि तेज करेंगे इस चक्र में हम अलग星上 पड़ देखेंगे कि पॉर्पर्टी जन पर क्या आउश पढ़ता है फेज चेंज के दोरान अलग-अलग प्रेशर पर राइट और रॉंग चले तो देखो प्यारे बच्चो यहाँ पर क्या है थर्मोडानमिक में आपने बहुत थाली थर्मोडानमिक प्रोपर्टीज पड़ी है समझा न उनमें जैसे के एक थर्मोडानमिक जो वोटर इसको आप कहीं सेंसीबल देंगे कहीं इलाटेंट देंगे तो कभी यह बढ़ेगा कभी फेट चेंज हो रहा है अरे बहुलो कोई ना कोई एंट्रोपी भी होगी मॉलेक्यूल की रेंडमनेश मॉलेक्यूल की रेंडमनेश यह एंट्रोपी फिजीकल मतलब तो यह था ना इसका पूर्मुले आपने देखे लिए तो होगा यह नहीं यह उसके बाद यार इसकी वाटर की कोईना पर टोटोल एनरजी भी तो होगी जैसा आप इंथैल्पी अगर अगर अलकोहल भी ले लो आप उसे भी आप फेट चेंज करो वैपर तक ले जाओ चासोबिस दिगरे की तो असके भी यह प्रोपर्टी है है नहीं यह तो असले मालो वाटर अगर हम ले ले लिया तो वाटर के पास में पांच इंपोर्टेंट थर्मोडानमिक प्रोपर्टी हैं समझा ना अब हम यहाँ पर यह देखेंगे कि फेज चेंज के दोरान जब फेज चेंज होगा वाटर का तो फेज चेंज के दोरान य ये properties एक दूसरी के respect में किस तरीके से change होती हैं और कौन सी property constant रहती है। तो इन properties के variation का हम अध्यन करेंगे phase change के दोरा और इन properties के variation को किस तरीके से change हो रही है। समझा नो उन्हें graph के दोरा represent करेंगे और जब graph उनका बना देंगे तो वही graph क्या दाएगा diagram था यह नहीं परन्तु सब्सक्राइज जब भी आप diagram बनाते हैं तो diagram हमेशा के दो parameter के बीच में होता है। अब इन में से कोई भी दो ले सकते हैं जैसे pressure volume ले ले लेंगे एक बार वागव T temperature entropy ले ले लेंगे क्या PV और TS तो कुछ जादा इंपोर्टेंटार सर्जी हम जानते हैं में डियाग्राम तो इन साबित होंगे फिर एक डियाग्रम का P और T डियाग्राम ले लेंगे यहां पर आप चाहें तो V और T डियाग्राम भी ले सकते हैं तो कोई फाल्टू जरू था ही नहीं है किसी का बना लो वैसे तो आप समझा ना तो यहां पर standard diagram है वो देखो कितन होते हैं फिवी डियाग्राम प्रोसेश का वर्वटरन बताता है और T स डियाराम प्रोसेश के दोरान हीट ट्रांस्पोर बताता है और किसी भी therm dynamics cycle ही यूदो कम होते ही होते हैं तो सब से ज्यादधा important diagram कौन-kोन से मिलेगे पह्त 24 आपको वीवी डियाग्राम अरे बहूलो पीवी डियाग्राम उसके बाद दूसरा important डियाग्राम कहा दिखने आपको phase diagram और इसके बाद एक दिखना पहरे बच्छो PT डियाग्राम यह भी बहुत जादा important है हाँ cycle में तो उसका जादा यूज नहीं है यह important क्या है या पढ़ने के बाद ही आपको पता सलेगा यह एक ऐसा डियाग्राम है जहां से triple point का जनम होता है तो triple point की बहतरीन understanding तब ही मिल पाती है जब आप प्रैस और टैंप्सर के बीच का डियाग्राम कीजते हो phase change के दो राम तो यह point कुलम कुला दिखने लगता है बाकि इसका और कोई तो यूज है नहीं है यूज तो किनके में ली ऊपर बाले दो कि राइट चले इसके बाद सर जी समझान एक डियाग्राम होता है यहाँ पर इन्ठेलफी एन्ट्रोपी के बीच में तो इन्ठेलपी एन्ट्रोपी डियाग्राम एक डियाग्राम और इसी एक मोलियर चार्ट भी कहते है fav niya चाb है यह चार इंपोठेंट डियाग्राम है समझा ना यह चार इंपर्टेट है एक पीएच डियाग्राम भी है प्रैसर और इंठेल्पी डियाग्राम अरे बोलो पीएच डियाग्राम तो टोटल मिलाके पांच हो चुके हैं इन पांच में से जो मॉस्ट इंपोर्टेंट है वह उपर वाले तीन जिनकी हमें आरेसी और पावर प्लांट में जरत पड़ेगी खर तीन तो नहीं बस दो कीज जरत पड़ेगे आरेसी और पाव प्लांट में समझा ना बस यह से लिए हो जाद इंपोर्टेंट हो जाता है क्योंकि इसमें ट्रीपल पोईंट आता और ट्रीपल पोईंट काफी पोपिलर है करेंगे राइट और रॉम चले सर्जी तो अब सबसे पहला डाग्राम जो अब हम डिसकस करेंगे डियर समझा ना वो है पीवी डाग्राम पीवी डाग्राम तो सबसे पहले पीवी डाग्राम को प्लाट करेंगे और देखेंगे पीवी डाग्राम किस तरीके से बनता है तो तोरे को सर्जिस डियाग्राम में क्या करते हैं, सबसे पहले तो horizontal और vertical axis खेचे लेंगे आप इस तरीके से, अरे बोलो, दियान रखना, आप vertical axis पे हमेशा pressure को दिखाते हैं, और horizontal axis पे हमेशा volume को दिखाते हैं, यह standard है, करने को तो आप volume यहाँ pressure यहाँ भी करते हैं, तो डिया खोपड़ा तभी अच्छा लगे गहाँ जब यहाँ pressure और यहाँ भी को दिखाते हैं, तो इन axis को हम चेंज कर भी नी सकते हैं, क्योंकि यह standard बन चुका है, तो vertical पे हमेशा pressure और horizontal पे हमेशा volume, अरे बोलो, तो हम कुछ से जवाब दो, क्या तुमने कभी भी किताम में VP डिया और यह standard है, इसलिए हो रहा है, चले प्यारे बच्चों, अब देखो, phase change diagram आप जानते हैं कि सर जी, जो phase change diagram है, चमझा न, इसमें pressure volume किस तरी किस आप change करेंगे, उसी change को plot करना है महाँ पर, pressure volume किस तरी किस तरी होगा, परन्तो सर जी पहले phase तो change कर लें, अब हम phase change process को चले, तो माल दो सबसे पहले मैं, one bar pressure पे, phase को change करके दिखाऊंगा, यानि one bar pressure पे सबसे पहले हम, phase को change करेंगे, at one bar, तो pressure कितना ले लिया, one bar, तो माल दो one bar pressure पे, मेरे पास यह water है, हम water से starting करेंगे जैंदली, मेरे पास यह water है, 40 degree centigrade का, और इसे वैपर बनाने है, कितने degree की वैपर पैदा करने है, कितने की, कितने की, 420, ये बड़ा important figure है, इस बात का खुला सा होगा power, प्लांट, समझा न, चले, तो वैपर, 45 degree का, यह होगा, अट्मोस्पेर से लाए है, तो अब क्या है, इस वाटर को one bar pressure है, तो one bar ही रहेगा, पूरे प्रोसेस के दो रान, क्या क तो phase change हमेशा constant pressure पे होती है, तो antagly pressure क्या रहेगा, constant, right or wrong, चले, तो अब देखोड़ियर, यहाँ पे, अब जड़ा एक बाता मुझे बताएंगी, समझा न, ये पूरा खुलन खुला लोजिक न आपको दूंगा, कि माल लो, यहाँ पर ही 40 degree का पानी बड़ावा है, यहाँ पर ही 40 degree का पानी, समझा यह नहीं, चले, और यहाँ पर यह piston लगा दिया आपने, और माल लो, पिस्टन का खुद का वजन 0 है, पिस्टन का माल लो, खुद का वजन 0, तो उपर से हवा के particle चक्रा रहे हैं, तो हवा के particle ऊपर से कितना pressure लगाएंगे, 1 bar, और यह constant रहेगा, अब जरह यह बताओ, अगर आप इस piston को यहाँ पर weld कर दो, अगर इस piston को यहाँ पर weld कर दो, और इसे heat supply करो, तो पानी के मलकूल गरम होंगे, गरम होने के बाद उनके बीच का gap बढ़ेगा, excited भी ज़्यादा हो जाएंगे, random motion ज़्यादा करेंगे, दीवरों से ज़्यादा तो अंदर का प्रैसा बढ़ जाएगा यह नहीं, वा तुमने क्या कसम खाई है, यह प्रैसा बढ़ने, नहीं देना, तो पिस्टन को क्या खोड़ना पड़ेगा, खुलम खुला, आई है नहीं, तो वैल रटाओ, और यहाँ पर इसे हमने खुला छोड़ दिया, अब समझा पिस्टन सिलिंडर के बीट में फ्रिक्शन भी क्या माल लेंगे, जीरो, जब इसे गरम करेंगे तो पहले पानी सेंचिबली टैपजोब करेगा, तो उस दोरान तो वोल्यूम थोड़ा धीर धीरी पड़ेगा, तो जब यह लिक्विड वैपर में कनवट होगा, तो मिल्कूल जब वैपर में कनवट होगे, तो वैपर का मतलब गैप कोई हजार गुना बढ़ता है, क्यों कि वैपर मतलब गैस में कनवट हो चुके है, और गैस का मतलब गैस तो दिखती भी नहीं है, क्यों कि मल्कूल के बीच का गैप, ज्यादा नहीं, बहुत ज्यादा होत है लिक्विड की तुलना में तो पिस्टन जड़ाक से उपर जाएगा या नहीं हो सकता सिलिंडर से भी बाहर गोली की तरह निकल के पड़े है यह नहीं इसले सिलिंडर काफी लेंधिर काफी बढ़ा लेना पड़ेगा क्यांकि ज़रासा इतना सा लिक्विड जब वैपर में यह आईडियाल प्रोसेस हे श्टैंडर की बात होगा कहीं थमक्रांच को रहे है तो निये pressure constant है क्या चाये बताए या ना बताए ये तो बता दिया ने liquid करणटर रखाएपर में, that's all pressure constant है क्या हूँ कि face change बता रखा है, अरे समझ आ रहे है या नहीं, तो ये understood बाते हैं और competition में आधी दूरी बाते बाते बौली जाती है, जाधतर case होता है ना, तो धियान वैपर में करणट किया, तो अगर liquid एक लिटर लिया, तो liquid अभी तो liquid फेज में या निजब molecule liquid फेज में तो volume कितना गेर रहे है, पर अब तो जब ये वैपर फेज में आएंगे, तो volume का एक लिटर से जादा, जादा नहीं, बहुत जादा, बहुत जादा भी नहीं, बहुत बहुत जादा, ये भी नहीं, बहुत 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 जादा, ये भी जंडा, ये भी नहीं, बहुत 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 बह इतना तकड़ा वॉल्लिम बढ़ता है। चले 1 बार पर आपको बता देता हूं आइडियल एक्टुर डेटा दे रहा हूं आपको अगर एक लिटर पानी आपके पास है एक लिटर पानी को आप वैपर में करेंगे वन बार प्रेशर पे तो 1760 लिटर वैपर बनती है 1760 तो हजारो बुना बढ़ गया भी वाल दियो इसलिए हजारो बार बहुत बहुत लगाना पड़ेगा अब समझाया यह एक्ट्वल डेटा काने समझाये नहीं अट वन बार अरे समझाये नहीं तो यह चीज आप जियान रखिएगा जनाब अब थोड़ा सांके खुलिए सवर जी कहां एक और कहां 1760 यानि 1760 रुपई अगर पर्स में है तो एक रुपा अगर खो जाए तो उसकी कोई वैल्यू ही नहीं है बेटा वन बार होता है एक लाख पास्कल न्यूटन पर मिटर स्क्वार होता है पास्कल तो वन बार प्रेशर की उनिट है बड़ी उनिट जैसे जूल है और किलो जूल है उसकी कोई वाजार से मिल्टिकमाइए है ना तो वन बार होता है टान्यूंट पवार पास्कल मतलब न्यूटन पर मिटर स्क्वार एक मिटर स्क्वार एरिया पि इतनी यूटन लोड लगाओ तो एक एक राख पास्कल हो जाएगा राइड तो एक लाग पास्कल को क्या बोलते हैं वन बार इसका नाम बारी क्या हो पड़ा है आपको फ्लीड मेकनिक से बताएंगे हैं है ना बैरो मिटर चलिए तो सर जी वोटर है वन बार एक्ट्वल डिटा दे रहा है तुम्हारा जिमा खुलना जरूरी है कि ज्यादा का मतलब कितना ज्यादा अब चलेगा वह बहुत ज्यादा समझ आ रहा है नहीं चले अब यह बताओ अभी पागलोगर में बढ़ाने की बात करूँ तो यहां पर एकर वन है यहां पर दो है यहां तीन है चार पांचे साथ आठ नो दस गैर अबारा थेरा तो आं तक जाना पड़ेगा शत्रासो यह लाइन मुझे ऐसा लगता है कि सा साथ मिटर लंबा कोई रसा है उसने घर बे जाकर रख दे अगर उसे सीरा खोल कर रखोगे तो मेरे क्यास दो तीन गाओ कवर कर लेगा वो इसलिए होता क्या है उसे फिर लपेट के रखते हैं लपेटा महीं का महीं मारते रहो और वह थोड़ी सी जगह में कवर हो जाएग यह बोर्ड भी क्रोस हो जागा होल भी क्रोस हो जागा रुडकी भी क्रोस हो जाएगा इसे फा यह नहीं हाता लिगत रॉपेटि वर्जेंट, हो जाएगा अरे बोलो तो अब बात पकड में आई तो जब भी कोई लिक्विड वैपन में करवाट होगा तो वोल्यूम वोल्यूम खतरनाक तरीके से बढ़ता है तो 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 एक बोड़ी लेंग्वेज होती है ना खतरनाक तरीके से बढ़ता है वो आलम खतरना तेरे परसा है, मज आएगा तुम्हें ऐसे पढ़ाने लगूतों मैं, समझा ना, तो आवाज में भी आना चाहिए ना, खतरनाक सापन, खतरनाक तरी किसे बढ़ता है, समझा ना, सीनेमेटिक हो जाएगा माहूल, यह ना, चलिए, तो रेको सर जी अवही बात है, तो अब यहाँ पर वही हम काम करने वाले हैं, अब यह कॉंसर्ट दिमाग में फिट हो गया, अब यह डियाग्राम तुम्हारे सामने, वैसी तैरते जान बचाते फिरेंगे, कि छोड़ दा हमें, हम तो समझा आ जाएगगा, समझा ना, चलिए तो सर जी माल लो, 40 degree centigrade का तो अब बचा रहा है, जान लोगो तुम जान ते वह इस चक्टर को समझाने के लिए, मैंने तीन गर्चे पुर्बान कर दे तुम्हारे हो तो जम मैं मेरी जी में गया था था ना, तो स्टाटिंग यहां से लिए तो इंद्रा से मिनट में डियाग्राम सामने था, प्रैलर आता था, यहां आके मुझे क्या-क्या पापड बेलने पड़े कुछों मत, ताहली बातों सुसरा हिंदी में नहीं पढ़ा जाता था, हिंदी भी सीखी तुमार रही है, लैंग्विज प्रफेशनल की कहीं साल उधर ही रहे हैं, कॉलेज में भी इंग्लिस तु इंग्लिस, है ना, फिर हिंदी में भी आया, फिर देसी भी सीखनी पड़ी, गाउं वाली, वो भी सीखी, पूरा प्रोफेशनलिजम थोड़ा, दूसरी बार, टीचिंग लिवल गिरा के बच्चों वाला लाए, कि यहां से स्टार्ट करेंगे, सब जाकर रुड़की में थोड़ा सजा में, सब बच्चे बोलने हैं नहीं, यह रवी सर ठीक ठाक वड़ा आते हैं, है यह नहीं, फिले, थैंक्यू सो मच, समझाया हैं, बट रियली, I am not teaching to engineers, यह मैं हर बार काऊंगा, दस साल से ऐसे, ऐसे वाले तुम्हारे चाहरे नहीं है, समझाया ना, बहुत गदी आके चले बेखे यहां पर, जो सिलेक्टिट भी बैखे हैं अभी, समझाया ना, उन सब को मैंने यहीं से पढ़ाया है, समझाया है, और दस साल के करियर में बहुत सारी स्टुडेंट है, एक या दो या चार नहीं, मुझे लगता है साथ ऐसा को सेंटर तो होता नहीं, जहां में मायो चारीज़ दिग्री सेंटिगेट, समझाया रहा, तो चारीज़ दिग्री का पानी मेरे पास है और बार बार प्रेशर रहेगा, इसे मुझे चास्ट्व बीस की वैपर में चनुट करना है, शर जी चास्ट्व बीस तो ऐसे बोल रहे हैं आप जैसे जारा लगा दियो आपन चले तो क्या करेंगे, इसे संसिबल इट सप्लाई करोगे, अब दिमाग में सप्लाई करोगे बाब, तो जैसे इट सप्लाई करेंगे तो यह वाटर बन जाएगा, प्यारे बच्चों, सो डिग्री सा डिगेट का, यानि बन जाएगा साटुरेटीड वाटर, अब सही बोल करता किया? हमारा पता नहीं कैसे बोलते हैं, बहुरा, तो हम लेटेंट इट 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 सप्लाइब करेंगे तो the saturated water convert हो जागा saturated, वैपर में, तो saturated नहीं मुझे चाहिए 620 इड़नी की super rated, तो सर अब झेट फिल्ड सप्लाइब करो और 620 नहीं चाहिए, जाओ, एक हजार बीस लिजाओ, मैंने गहाणा बेटा, एक हजार बीस पे तो ट्रबाइन पिंगल जाएगी, चाष्व बीस से जाधा पे दर्द हो जाएगा उसे, आपकल लंट कर बात करेटा, राइट, चाष्व बीस नाकिमम् तेम तेम प्रेटर, सबस्व जाएगी, फेज चेंज प्रोसेस को, प्लोट करते हैं, अब हम, पेवी डियाग्राम, राइट, तो यह बताओ, प्यारे बच्चो, यहाँ पर आप देखें, समझा ना, तो अब ज़र यह बताएगा मुझे, कि यहाँ पर वन बार, कॉंस्टेंट प्रेशर की जो लाइन होगी, क्या है, सभी लाइन और जूंटल बैठेंगी यहाँ पर, क्या कि वर्टिकल अशिज प्रेशर है, तो माल ले वन बार की लाइन है, माल ले दो बार की लाइन है, माल ले तीन बार की लाइन है, माल ले फांच बार की लाइन है, माल ले डेड़ सो बार की लाइन है, ऐसी लाइन ह पर यह यह बनारे बार कि रहा पर ऐा रहे जाके प्युज़ तो नारा अकोर कि कवर सबीज़ रहे हैं में अबनार करने कि पाँच बार की लए नहीं चाहने समझा ऑन बार की लाइन है और माल लो यह पांच बार की लाइन एक लिए और नौट ऐसे हाप वड़ते जा रहे हैं बस प्रेसर बढ़ रहा है बस और कुछ नहीं चले सद्टिया प्लोट करो ज़रर यहां पे आप प्लोट करेंगे तो 40 degree का पानी है, तो पानी का वोल्यूम तो कम ही है वन बार पे, तो 1, 2, 3, 4, 4 के चारो पॉइंट गारंटी इसी लाइन की पुराएंगे, क्योंकि चारो के चारो पॉइंट पे प्रेशर वन बारी है, तो माल लो पॉइंट वन यहां है, पेयारे बच्चो, पॉइंट वन अब 1 से 2, गरम तो क्या ही है, तो रहा तो पानी ही, तो गरम करेंगे तो वोटर है, अब यहां पे गर वोटर का टैंसर बढ़ाओगे, तो कुछ ना कुछ वोल्यूम बढ़ेगा, क्या कि टैंसर का फरक पढ़ता है पानी पे, अरे बोलो, तो इसलिए हलका पूल का कोई व वोटर, अरे बोलो भाई, तो माल लो, यह पॉइंट वन कहीं यहां है, और यह टू पॉइंट यहां है, तो वन से टू क्या हो जाएगा यह, दो पॉइंट पे आगा, सैटुरेटिड वोटर, अब इसके बाद जब इसे आप लैटेंटीट से अप्लाई करेंगे, तो यह करनवर्ट होने लगेगा वैपर में, जब वैपर में करनवर्ट होगा तो वॉल्यूम, वॉल्यूम, अट, खतरनाक करीके से बढ़ेगा, तो यहां पर वॉल्यूम है, यह तो यही लिखता हमा कुथी है, यह से जब आपके जाएंगे तो वॉल्यूम बढ़ेगा, बढ़े प्रियामिन भी फ्रिय यह इसका ताइप आप ने प्रेसर तो अर बढ़ आया कि तो चिर अट में बहुत तो जाएकिन तो इस दो और से प्रेसर को फॉपर आप अरे प्रेसर तो नंच यह पड़ रहा है तो ओल्म बढ़े गा निक भूत उतना ने बढ़े आम यहां पर आगी 620 की तूपारेटेड़, तूपारेटेड़ इस इस आपरेटेड़ वैपर अंड इस इस आपरेटेड़ वैपर. प्रोसेस प्लॉट कर दिया 1,2,3,4 यह जो फेज चेंज प्रोसेस था यह प्लॉट कर दिया अरे बोलो चला अब इसके बार सर्धी तीन बार समझान अब ठीरी बार पर तीन बार प्रेशर कर दिया मैं अब तीन बार प्रेशर कर दिया मैं अब तीन बार हम क्या है फेज चें है यहां पर माल लो 40-42 जो भी है माल लो वोटर है मेरे पास ही को 40-42 डिगरी का यह से जब आप माल लो 3 बार पर 118 डिगरी पर बोईल होना है यह नहीं तो अचलिए यहां पर क्या होगा तो 118 पर इसका मतलब यहां पर वोटर हो जाएगा अब यह साचुरेटीड वोटर आ मिलेगा तीन बार अगर प्रेशर है तो 100 डिगरी का वोटर तो सब कुल्ड कहलाएगा समझा रहे है यह नहीं चल अब इसे तुमने लाटेंटीट सप्लाई की तो यह बन की साचुरेटेड वैपर कितनी 118 डिगरी यहां से यहां तक यह दो पॉंट है तीन दो से तू से थ अब इस तीन बार वाले प्रोसेस को भी प्लॉट करो तो तीन बार वाली लाइन यह बच्चो तो पॉंट वन तो लगब आजू बाजू यह नहीं आएगा कोई समझा न अब वन से टू अब यह टू पॉंट को देखना है पहरे बच्चो बास अब खास बात यह लिए अब वन से टू दो पॉंट पर इस बार भी साटूरेटेड लिक्वीड है दो ही मान बख्चा ना समयन यह लिखू आचे तो वन से टू की बात करेंगे तो टू पॉंट है पहले टू पॉंट यहा था अगर इसके उपर ही आ जाता है टू पॉंट जस्ट इमेजिन करोगा अगर इसके उकर ही आता है प्रणतू प्रेशा तो यहा यह लह एंपर यह लिक्वीड का टैमफरट ज्याद आया है नहीं प्रेसर भी तो जादा है तो वाटर लिक्विड प्रेसर का फर्क अगर यहां से यहां देखो अगर इसका प्रेसर बढ़ा तो जो बढ़ावा प्रेसर है एक बार से तीन बार बढ़ावा प्रेसर है वो तो वॉल्म को अटाने कोशिज करेगा पहुतो टैम्चर भी तो बढ़ गया यह वोल्यूम बढ़ाने की कोशिश करेगा अब समझ आया अरे बोलो परम तो यहां पे टैम्चर जो बढ़ा है वो तो वोल्यूम को बढ़ाने की कोशिश करेगा और जो प्रैशा बढ़ा है वो घटाने की कोशिश करेगा पहुतो चले इस से आगे वोगा यह भी SATURATED लिक्विट वाला point है और यह भी SATURATED अब अगर 2-3 की बात करेंगे प्यारे बच्छों तो ठीक है 2-3 आप जाएंगे बीच में 3 इंग तो मारना ही पड़ेगा अगर यह 3 पॉइंट जस इसके उपर आ जाता है तो असका मतलब इस Saturated Vapor का अगर 3 पॉइंट जस इसके उपर आ जाता है तो अगर टैंप्टर बढ़ा है तो वॉल्म बढ़ाना चाहेगा तो चलेगी किसकी प्रैसर की और प्रैसर तो बढ़ावा है तो वॉल्म अवरॉल्म अवरॉल् अगर अवरॉल गटेगा तो गदो तीन इस बार तीन पॉइंट है वो जस इसके उपर नहीं बल्कि बल्कि पीछे आएगा तो यहां तक ऐसा चलेगा यह नहीं अब चस्तो अभी इस पे ले जा पे जहां ले जाना आगे का मुझे का भाई यह वो प्रैसर कर दिया यानि जैसे जैसे प्रैसर बढ़ाते जा रहे हो समझे का दो साटुरेटि लिकुड वाला पॉइंट तो आगे की सकता जा रहा है और साटुरेटि वापर वाला पॉइंट पीछे इसका कारण अब आप क्लियर कट जानते हों समझा ना तो पंच बार की बात करेंगे तो सर जी यहां से कोई पॉइंट वान ओगा तो दो पॉइंट यहां जाएगा और तीन पॉइंट जबार और पीछे की सक जा तो प्रेसर बढ़ाएंगे तो पॉइंट यहां जाएगा यहां जाएगा तो यहां जाएगा तो यहां जाएगा और प्रेसर बढ़ाएंगे तो यह और आगे खिसका गए और पीछे खिसके जाएगा और प्रेसर बढ़ाएंगे तो यह और आगे खिसका गए और पीछे ख समझा अब कुछोर भी समझ आएगा तुम्हें उसके माहलो यह प्रेशर जब बढ़ाया सुसरे दोरों पॉइंट एक दूसरे के सर पे चड़के मैठ गए थे कुझ इए पॉसमिलीटी बनी हुई थी इना अब बताई यह जितने भी पॉईंट रीच अब ऐ यह पॉइंट पीछे किसका था यह आगे किसका फिर यह पीछे किसका यह आगे और पीछे यह ऐसे ऐसे किसकते गए अब यहां से कर देखो प्यारे बच्चो तो जड़ा यह बताओ आप इन सभी पॉइंट को क्या मैं ऐसे ऐसे मिला सकता हूँ और अगर इनको मिला रहे तो क्या बन गा यह तम्बू और इसी तम्बू को कहा जाता है यहां पे डॉम क्या कहा जाता है डॉम डी ओम ये डॉम यह नहीं डॉम ये डॉम से अब यह तम्बू कंझा हों आया है यह तम्बू की यह वाली लाइन है इस लाइन के सभी पॉइंट पर हमेशा आपको saturated liquid मिलेगा और इस लाइन के हर एक पॉइंट पर हमेशा आपको saturated vapor मिलेगा और ये एक पॉइंट आए इस पे दोनों पॉइंट बैटे है saturated liquid वाला point भी यही बैठा है और saturated vapor वाला point भी यही बैठा है इसका मतलब इस इकलोथे point पे saturated liquid तुरंत convert हो जाता है saturnated vapor में एक ही point पे और जब एक ही point पे saturated liquid such vapor दो मिल जाते हैं तो ससीन point को critical point कहते हैं और अगर ऐसी बात है तो सर्दी अब मैं guarantee ले सकता हूं फागल मत बनाओ ये वाली जो line है ये 220.9 बार की है और इस point का टांसर 370.14 degree celsius है इसका कुछ मकसद था समझान अभी और भी कुछ है ये arrow भी मैंने वहां पे क्या जेंपल में लिपी जानते हूं अब देखना जा रहा हुँ समझान अब प्यारे बच्छो अब ज़रा एक बात हम मुझे बताएंगे या तक अब इससे थोड़ा systematic करके मैं draw कर लेता हूं next point पर समझान अब यहां पे अगर systematic करके थोड़ा draw करेंगे आप इस पीवी डियाग्राम को तो यह है पीवी डियाग्राम कुछ इस तरीके से आईगा है या नहीं तो अब सीधा जब draw करेंगे तो आप केवल और केवल हमेशा ऐसे draw करेंगे बच थोड़ा systematic करके यार सीधा करेंगे बच वो तो मैंने तरीका सिखाया कि ऐसा डूम आता कहां से आई है समझान है तो सीधा ऐसा draw करेंगे सर जी हम और इसके बाद यह जो पॉइंट है चोटी पे इसे बोलेंगे आप critical point this is the critical point और यह बाद इस लाइन है इस लाइन के हरे एक point पे हमेशा क्या मिलेगा अलग अलग pressure का परन्तु मिलेगा saturated liquid भले अलग-अलग pressure पे हो तो इस line के हरे एक point पे आपको अलग-अलग pressure का saturated liquid मिलेगा चाय कोई भी point देलो आप यह बन बार है देड बार है पोने दो बार है चार बार है अले बालो तो मझान हरे प्रेसर प्रेसर चाय कुछ भी परन तो मिलेगा हमेसा saturated liquid इस ले इस वाली लाइन को saturated saturated vapor लाइन कह सकते या नहीं sorry saturated liquid line कह सकते या नहीं तो इस line को कहा जाता प्यारे बाचो saturated liquid saturated liquid line अरे बालो या करो बोल दे कर बो पात्यु लाइन ही कहा जाता है नहीं जाता है right saturated liquid line और इस line को क्या कह जाता है saturated क्याक्योंकि इस line के हरे पोइंट पर आपको saturated vapor ही मिलने वाला है हमेसा so this is called the saturated saturated vapor line समझा ना saturated vapor line and this is called critical point और at this point, the entire liquid या entire water just flash off into the vapor. Flash off मतलब विदली की speed से convert हो जाता है. है या नहीं? चलिए, तो बताए बच्चों, यहां तक कहाने के लिए रहे हैं नहीं? अब ज़रा, एक, अब यह कहा है, basically, conclusive point है. है ना, यह conclusive point है, जो आप यहां बताता हूँ. ठीक है, चलिए, अब ज़रा, एक बात और बताओ आप यहां पर मुझे, के, जो यह PV डियाग्राम हम पढ़ रहे हैं, यहां पर, समझा ना, यह basically conclusive points है, तो यहां पर मैं heading डाल देता हूँ, conclusion. समझतो लिया के PV डियाग्राम बनता कैसे है, अब उसके निसकर्स निकाले हैं, यह not point पढ़ रहे हैं, हम यह मांजवा, तो सीदह है, heading डाल सकते है not, तो यहां पर लिग देने हम क्या है, अब हम पढ़ रहे हैं, और प्यारे बच्चों, यह not का पहला point है, राइट और रॉम, यह not का पहला point है, जो चल रहा है, समझा या नहीं, चलिए, पहला point को हमने देखे लिए, अब उसके बाद दूसरा point देखते हैं, पैरे बच्चों, तो जो पीवी डियाग्राम आया है, समझा जो पीवी डियाग्राम आया है, वह कुछ इस तरीके से आया है, अरे बोलो, इस तरीके से आया है, समझा न, और यह क्या है, C4 critical, P4 point, यह critical point है, यह saturated liquid line, और saturated vapor line, अब ज़रा एक बार बताओ बच्चों, आप मुझे, समझा न, कि अगर आप ध्यान से देखो, समझा तो इस वाले डियाग्राम में आजा हुआ, यहारी बताओ, वन से तू तक तो लिक्वीडी है, यहाप दे न, वह लेके तू तक चाहे यहाँ हो, चाहे 5-10 पर देखें भी हो, वन पर भी liquid है, बीच भी liquid है, टू तक लिक्वीडी है, यहाँ समझा न, पारम तो जानते हो कि टू पॉरियंट का है, टू पॉरियंट तो यहाँ है, तो इस लाइन पे, तो इस लाइन से इधर क्या इससे आगे एक 3 से 4 की तरफ जाएंगे तो 3 पॉंट से आगे हर एक पॉंट पे वैपर है और चार तक भी वैपर यहिए था यह mode यह twinaden इस लाइन से इहरा हमेशे आप को टोटल की टोटल वैपर मिलेगी इस लाइन से इदर लिकूड मिलेगा और अच्छा बलो तो सबूर्ड लिकूइड तो यहाँ है इस लाइन से Camp template आपको वैपर और अच्छा बलो तो सुपर meteredd vaper. अरे महां अतरत रीजियन है..टो तो इसका मतला शेत्र स्वाला है ..ारे वाला बीच देख लो.. यह न रिचेतर है .. तो यह न वाला जो रिचियन है.. कैसे लिक्विद रिजिएन कहा सकते है.. इसे सूपर रिटिड वैपर रीजियन या के वले वैपर रीजियन क्या सकते हैं यह तो इधर उधर तो देख ले अब जरा बीच में भी देख लो यह तो देखो सब्केृत तो यह वाल ज्या है तो साचया करूँभी वैपर यह तो 50% ऋ जिक वंग में यह यहनी अधा ही मस्कान कि नहीं क्यें है आधा ही मांस करूँद वापर में आदा लिक्विड में ही आई तो 2 से 3 के बीच हमेशा क्या मिलेगा mixture क्या मिलेगा liquid और वैपर का mixture पर हम तो इसे बोलेंगे saturated mixture क्या कि लिक्विड और वैपर दोनों का temperature तो ही मिलेगा बीच में भी अरे बोलो यस तो सर जी अब यहाँ पे अगर आप बात करें तो इस वाले रीजियन के अंदर क्या मिलेगा आपको केबल और केबल लिक्विड तो यह तो लिक्विड रीजियन है यहाँ पे इदर क्या मिलेगा आपको यह है वैपर रीजियन वैपर रिजिएन राइट और यहां पे क्या मिलेगा बच्छों, डोम के अंदर क्या मिलेगा, elliquid plus vapor don M. कि बहुत हो, और yhtा बहुत था, और साथॱोनेधिड मेक्टे रोटि नो की थीद? मिक्षर का म मतलाwritten मिक्षर, मिक्षर मतला घर लिकérique investment फ Patron automatically व्यापर होती तो मिक्षर तो सकते हैं इसे मिक्षर बोल सकते हैं अफ ठीजर बलेंगे साध्रेटिप्सों जो अब इसके बाद तीसरा पॉइंट देखो तो देखो प्यारे बच्चो ये पीवी डियाग्राम में बना लिया और ये रहा प्यारे बच्चो अगर यहां से आप देखो तो जड़ा ये बताओ अगर इस डॉम के अंदर अगर इस डॉम के अंदर ये और जूंटल लाइन मैं इन की तो खुला कर दिया क्या ये और जूंटल लाइन यह भी खीर सकता हूँ, यह भी खीर सकता हूँ, अलग-अलग pressure की आई, पर तो है तो सभी horizontal line, अरे बोलो, तो dom के अंदर यह जितनी भी horizontal line है, यह 2 है, 3 है, 2 है, 2 है, 2 है और 2 से 3 के दोरान, pressure तो constant ही है, पर तो साथ में temperature भी constant है, और जब temperature constant होता है, तो process को क्या बोलने लगते है, isothermal, तो 1 से 2 isothermal नहीं है, 1 से 2 के वल isobaric है, 2 से 3 isobaric तो ही है, पर तो साथ में isothermal भी है, यह का मतलब dom के अंदर जितनी भी horizontal line है, यह के वलो और के वलो isobaric को ही represent नहीं करती, बलकि यह isothermal को भी represent करती है, dom के अंदर present PV diagram पर, dom के अंदर present horizontal line, isobaric को तो represent करती है, पर तो साथ में isothermal को भी represent करती है, यानि यह horizontal line isobaric तो होती ही होती है, पर तो साथ में isothermal भी होती है, क्यांकि latent heat का concept है, latent heat supply की है, असलिए phase change हुआ है के वल, समझान है, temperature नहीं बढ़ा, है यह नहीं, तो असलिए यहां पर question क्या लिख सकते हैं आपे, क on the PV diagram, inside the dome, PV diagram पर dome के अंदर, on the PV diagram, inside the dome, इसे क्या बोलते हैं आप, dome, यह जो यह तंबु है नहीं, तंबु पूरा, इस पूरे तंबु को का जाता है, vapor dome, पूरा नाम है vapor dome, या के बल, dome बोल देंगे, काउंकि vapor dome यानिस के अंदर vaporization process हो रहा है, liquid is converting into vapor, तो vapor dome या के बल, dome ब बोलो, चलिए, तो सर जी अगर यहां से देखेंगे या, तो रेको, इधर से इधर phase change कर रहे हैं, अरे बोलो, तो यह तरकी के story है, तो यहां से गर देखेंगे बच्चों, तो यह जितनी भी original lines है, these all are isotherm, these all are isobaric as well as isotherm, isothermal को isotherm भी कह सकते हैं, isotherm का मतलब यह लाइन, तो isothermal बोले यह isotherm बोले एक ही बात है, क्योंकि यह नाम भी आ जाता है, isotherm का, है यह नहीं, तो these lines, these original lines are, क्या, isobaric, isobaric और पलस, isotherm, isotherm, अरे बोलो, नहीं तो करो मैं बात करूँ, अपे, original line तो dome के बार भी है, यह dome के बार भी है, यह बार भी देखो, यह वाली original line नहीं है, बात हो यह क्योंकि बात समझ आ रहा है यह नहीं, तो I hope यह special क्यों है, अब आपको समझ आया होगा, है ना, तो इसका मतलब यहां से लिख सकते हैं, कि the horizontal lines, कुछेगा, क्रेशन कुछेश नहीं है, the horizontal, the horizontal lines, inside the dome, inside the vapor dome, on the PV diagram, on the PV diagram, R, R, isobaric, पहले लिखो, R, isobaric, as well as, as well as, isotherm, isotherm का मतलब, cost and temperature, isothermal कहीं या, isotherm कहीं एक लिवात है, बताए बच्चों, यह point समझ आ या नहीं, यह, तो जितनी भी horizontal line है, इन सभी horizontal line पे, pressure तो constant ही है, बहुँ इसके साथ में, temperature भी constant है, right or wrong, इसलिए, isobaric के साथ, आप isotherm भी है, बताए बच्चों, काने के लिए रहे, आगे बढ़ा जाए, पीवी डियाग्राम में, चलिए, अब fourth point देखो यहाँ पे, प्यारे बच्चों, जो पीवी डियाग्राम आपने यहाँ पर बनाया है, यह इस तरीके से आपको practice करना पड़ेगा, के ऐसे ही, फिरी एंड फीज देना याँ, समझा ना, फिरी एंड अपने आप फीज देना, लगभग मिलता अजुलता होना चीव, correct को तभी कीचिन सकते हैं, बस हमें idea लेना है, तो देखो यह रहा critical point, समझा ना, और add the critical point, the latent heat, समझा ना, चलिए, और water के लिए बात कर रह तो अब यहां पर जरा एक बाता मुझे बताएंगे, कि यहां पर दो डाइग्राम है, यह तो है saturated liquid line, और यह है saturated vapor line, अब यहां पर आप देखेंगे लिए, समझा ना, तो जो saturated liquid line है, यह थोड़ा से यहां पर आपको दिखने रहा, अगर मैं देखूँ, तो मैं ऐसी line बना अगर यह ऐसा diagram है, क्यांकि फिरी end है, तो जोड़ा अंतर समन आए, अब अगर diagram ऐसा बना ले तो इसमें देखो, क्या है, यह इस line को आप vertical कहोगे, यह वाली line को vertical कहोगे, ज्यादा vertical कौन से दिखनी है, यह वाली, और vertical यानि 90 degree के करीब, और maximum slope 90 degree होता है, तो अगर तुम अगर तो यह से कह सकते हो, कि इसका slope ज्यादा है, जो line ज्यादा खडी years का slope ज्यादा, जो horizontal surface पे लेटी हूजजऑ ही, इसका slope अगर समन आपछे ज्यादा, तो असले जो saturated liquid line है, उसका slope ज्यादा होता है, और saturated rapper line का slope यहाँ पर क्लाम होता है, कभी कभी slope पी पूझ लेता हो क अरे बालो कितना होता है वो कुछ नहीं पथा सर्धी समझा नहीं कि हो कि付 Selbsted होता है कि बली स्टेट लाइन का राइट तो बताए यह यहां तक आने के लिए राइन है तो यह राभ सरधी यह Saturated लिक्वेड लाइन है अरे बालो और यह Saturated वापर लाइन है अब यहां पर शलोप की बात करें तो कहेंगे आप कि यह जो slope है किसका saturated liquid line का समझा न वो ज्यादा होता है किसके slope से saturated vapor line के slope से बताए बच्चो ध्यान रहेगा या नहीं तो slope पूछने लगता है अब एक चीज और ध्यान रखने है आपको जो slope कम होता है समझान उसे gentle slope भी कहते है जो slope ज़्यादा होता है उसे steep slope भी कहते है steeper तो जो saturated liquid line है वो तो steeper है steeper मतलब ज़्यादा slope और जो saturated vapor line है वो gentle gentle मतलब कम slope अरे बोलो यह नहीं बोले कम गिरी हुई है और यह जादा गिरी हुई है समझा ना तो अचली क्या है यहाँ पर आप कह सकते हैं कि जो saturated liquid line का जो slope है वो steeper है steeper का मतलब more slope अरे समझा रहे ना और इसके बाद जो saturated वेपर लाइन का जो slope है वह है gentle gentle slope समझा रहे ना ऐसे word देता है वो slope के case में gentle slope steeper slope gentle slope मतलब कम slope ना तो the which line having the gentle slope saturated liquid line saturated vapor line को जन्ड को नहीं परसे बाता है कि gentle कम स्लोप कहा कम या जाजा समझा आए ना और यह word यू जो चुके चली बता रहा हूं तो मैं किताब पढ़ोगे तो जाजी तरह आप वह मिलेंगे यह आपको लिखे वह steeper or gentle slope steeper slope slope is steeper slope is gentle gentle कम मला है gentle man है समझा ना इनके मतलब समझा बस gentle का मतलब कम slope slope के case में ही दो बढ़ आते हैं और steeper का मतलब जादा slope अरे बोलो चले मैं लेखी लेता हूं तो मैं लेकर आपके English में मैं जानता हूं ना steeper का मतलब होता है more slope और gentle का मतलब होता है less यानि कम slope बताए बच्चो बात के लिए रह यह नहीं तो ऐसे अलफाज भी आजाते हैं कहीं बार यह question का पता होता है answer का पता होता है परन तो question ही समझने आ रहा है क्योंकि alpha जैसे डाल दी जबकि मतलब इनका कम और जादा slope है और कुछ नहीं बताए बच्चो यहान तक ही पूरी story के लिए रह यह नहीं अब सर जी कौनसा point था यह 4 अब पांचवा point देखो बच्चो अब water के लिए जो आपको यह डियाग्राम मिल गया है पी बी डियाग्राम कुछ भी हो critical point थो critical point थो कहीं भी आ जाए तो जो यह critical point मिला है समझार और यह किसका है water का मैं water को ले रहा हूं राइट तो critical point पर जो pressure होगा critical pressure बोलेगे उसे और जो temperature होगा से critical temperature T C C का मतलब critical T का मतलब temperature P का मतलब pressure C का मतलब तो यह critical pressure critical temperature अरे बोलो चली तो critical temperature कितना होता है 374.14 degree centigrade और critical pressure कितना होता है पॉलसर 220 point 9 अरे बोलो लगफ़क 221 बता है बच्चो यहां तक की पूरी कहाने समझाई है नहीं यस चलिए इसके बाद छटा point देखो प्यारे बच्चो बाद प्यारे बच्चो आपके लिए एक warning है और यह छटा point warning वाला ही है कि मान लो suppose that यह वैपर डॉम मिला और यह रहा critical point समझा ना अब देखो इतना है तो मैं जानता हूँ कि यहां तो है liquid और यहां है super rated वैपर वैपर का मतलब gas मान सकते हैं तो लिक्विड को gas मान सकते हैं और वो भी ideal gas बहले बाद तो gas ही नहीं है तो यहां पर तो है liquid और यहां पर क्या है वैपर वो भी super heated वैपर, super heated वैपर ज्यादा close होती है ideal gas के जितनी जादा super heat उतना ही वैवार बिलकुल ideal से मिल जाएगा उसका match खा जाएगा तो error कमाएंगी फिर जब assumption लेंगे आप राइट तो अचलिए यहां पर तो है वैपर वो भी super heated वैपर है यहां क्या है super heated वैपर है इसलिए यहां पर PV बराबर MRT equation apply कर सकते हैं इस वाले area में गूम फिड रहे हो तो यह equation apply कर सकते हो क्योंकि gas है इस वाले area में कतवी apply नहीं कर सकते हैं और dom के अंदर भी आप कतवी apply नहीं कर सकते क्योंकि यहां भी liquid वैपर का mixture होता है नहीं कि पूरा का पूरा वैपर तो सावधान रहना do not apply PV बराबर MRT here, here मतलब inside the dom, dom के अंदर यान एगर आपको saturated mixer की बात कर रहा है तो इस dom के अंदर हो आप और उस saturated mixer के लिए आप इस equation को apply नहीं कर सकते हैं कि ideal gas equation है इसके लिए पूरा पूरा gas हो और वह भी super rated हो तो बढ़िया अरे समझ आ रहा है यह नहीं तो यह चीज़ धियान रखना आप पूछ लेता पताईए काने के लिए नहीं चले बच्चो तो मुझे लगता है कि PV डियागराम आपको detail में समझ आ गया यह तंबू saturated liquid line इधर को ही क्या हो जोकी है और यह इधर को ही क्या हो जोकी है आपको पूरा समझ आ गया तो रेको अब saturated liquid line का जो slope है क्या वो negative है अरे बोलो क्या वो negative है या positive positive है और saturated vapor line का जो slope होता है पीवी डियागराम पे वो क्या होता है negative या positive negative इधर को जातावा slope positive और यह आतावा negative आणा तो saturated liquid line having the positive slope why what is the reason because in case of the liquid the temperature is dominant over the pressure temperature हाभी बाता अब boiling point बढ़ने से यह एक temperature बड़ा है इसलिए आगे आगे बोल जिए कारण जानो शमदा है ना और saturated vapor line का slope negative है कारण क्या है because in case of the vapor the pressure is dominant over the temperature in case of the vapor reason है इनके समदा ना जैसे yes में आते हैं ना खार सुकर है तो हमारी जान बची है जाई फ़ी में नहीं आते हैं समदा ना question क्या आता है एक तो होता है assertion और एक होता है reason assertion में तो कोई बात लिखी होती है reason में कोई बात लिखी है assertion में आ गया the saturated liquid line having the positive slope on the PV diagram reason में लिखा है कि in case of the vapor the in case of the liquid the temperature is dominant over the pressure तो माल लो AB सही है और 1000 पार भी सही है पहले से जानना कि दोनों सही है और दोनों सही है और फिर यह भी जानना है कि क्या region में assertion की correct explanation है अगर माल लो दोनों सही है और region assertion की correct explanation है तो option A होगा और अगर बात तो दोनों सही है पत रीजन इसकी correct explanation नहीं है transfer कोपड़े में आ रहा है धज्या उडाने वाले question है कोपड़ा खराग और यह ऐसे question है जो रच्टाबाज को लाइन से बाहर खड़ा करते हैं तो कि अब इतना पता होना जरूरी नहीं है कि इसका positive है इसका कारण की है भी बताओ पैचानों और कि जो लिख्या हो कि वो सही कारण है यह नहीं है अरे बोलो जैसे के अभी मैंने यहां पर correct reason दिया है नहीं तो option हो जाएगा अगर मैं इस option कार्ट के ऐसे लिख दूँ के on the pv diagram the saturated liquid line having the positive slope और reason में लिख दूँ समझान के in case of the vapor the pressure is dominant over the temperature तो यह correct expression नहीं है इसमें बात कर इस line की और बता रहा है इस line के अरे बोलो तो अदबन तो है तो दोनों सही तो option हो जाएगा बी पहले भी दोनों सही थे तो इसमें क्या लिखा था कि in case of the liquid the temperature is dominant over the pressure तो यह और यह सही है और यह इसका correct explanation है तो यह हो जाएग option को अपड़े में आ रहा है तो बिल्कुल बाल की खाल निकालने वाली बात होती है न वोस लेवल पर थेयरी करने होती है कि समझाया यह तो बताए बच्चो कान के लिए रहे है नहीं तो आपको फुल पता होना चाहिए पूरा जड़ तक तो सजी पीवी डियाग्राम पर पूरा mastery हमने कर ली है अब पीवी डियाग्राम को हमारा खतम हुआ अब इसके बाद अब हम पढ़ेंगे फैरे बच्चो टी एस डिय डियाग्राम temperature entropy diagram ts डियाग्राम राइट और ररॉं चले शर्दी तो देखो अब सबसे पहले हम क्या करते बच्चो अब वर्टिकल अक्सेस खेशते हैं और वर्टिकल अक्सेस पे मेंसाटर को दिखाया जाता है और वरर्जान्टल अक्सेस पे मेंसाट्रोपी को दिखाया जाता है अब यह बताओ के एंट्रोपी किया है यह को आप जिटिल में जानते हैं मॉलेक्यूल की रेंडम और यह मॉलेक्यूल की रेंडमनेस क्रहीं चीजों पे डिपेंड करती है अरे समझाया निया इसका बहुत भातरी एक्जेंपल में आपको दोंगा रेंडमनेस पे किन-किन चीजों का असर पढ़ता है यह ना चले खेर पहले रीजन ही देडिता हूं मैं कि समझा न के आप जड़ा मुझे यह बताओ कि भैस को खूंटे से ही क्या बाना जाता है रस्ट डालके बाल देते हैं यह संखल डालके चेन लगा देते हैं तो भैंस को खूंती से क्या उमादा जाता है। और अगर कभी संकल या रसा तुड़ा लेती है भैंस, तो उसका तंडव देखा है तुमने। गलियों में इधर भागेगी, इधर भागेगी, यह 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 करती हुई, कभी अगले पैर उपर, कभी पिछले पैर उपर, अरे बोलो। समझा न, कच्ची मिट्टी है तो पैर भी तिने मजबूत है, मिट्टी भी उखाड देती है। अब जैसे गवं में क्या होता है, महां लोग घेर बेर है, गैलरी वैलरी उसके इंदर वैसे कच्चा पड़ा रहता है। दो चार वाद उन कवरों में घूम गई तो यह यह गहरे गढ़े कर देगी। समझा ना। तांडव देखा तुमने उसका। तो उसका मतलब क्या क्या वो सिस्टेमेटिक मोशन करती है। को सामान दा खतावने तोड़ देगी। कोई बच्चा आगा से उसके उपर को चली के लात बात लगदी। वो सिस्टेमेटिक मोशन करती है। कुदा फादी तो पदे को फर्क है। रसा तुड़ाने के बाद उसे एरिया ज्यादा मिल गया, वॉल्यूम ज्यादा मिल गया। तो रैंडम मोशन का लेवल ज्यादा। रसे से बाद ज्याद तो उसके पास वॉल्यूम ही बहुत कम है। कुदा फाद नहीं करेगी तो वही करेंगी तो वहाँ ज्यादा करने सकती। अले समझा आना। अगर और बत्तमीज भैंस है तो एक काम करना। कोई जो छोटा सा कमरा होना के एक दीवार इधर एक दीवार इधर उसमें बांद देना तो तुझे को। ना तो जाद इधर जा सकती ना इधर और रस्षा पीचे नहीं आने देगा। तो रेंडम मोशन और कम हो जाएगी। यानि रेंडम मोशन की चाहत तो है। बसकर नहीं पा रही। क्या कि वोल्यूम कम है। तो एंट्रोपी कम है। रस्षा में बांद देके बाद। कुल्ला चोड़ दिया तो यानि स्पेस जाधा मिल गया तो वहीं मोल्यक्योल जाधा एंट्रोपी सोकरेगा। कमद आ रहा है। तो मोल्यक्योल को रस्षा से बांदने का मतलब उने कम वोल्यूम देना भूमने फिरने के लिए। और रस्षा तोड़ा लेना मतलब उनका वोल्यूम जाधा हो जाना। तो पिर तो काफी स्पेस हाई हूँ बागे दोड़ेंगे रेंडम नास और जाधा मिल जाधा है। अले समझ आया है ने। अले समझ आया है ने। अले समझ आया है ने। जाधा है ने। जगह इतनी बड़ी है। बातरूम भी यह लंबे छोड़े छोड़े। पहली बार तो बातरूम बनाने की ज़रोते नहीं है। समझा ना। टॉलेट जाने के लिए आधमी जाता है नहीं तो फुरा खुला पड़ा है। है यह ने। गाउं में ही रवये चलते जारे सुर है ना। खैर अब तो थोड़ा सा वेरने सारी है। अब चीजे चेंज होरी है। मैं अपने टाइम के गाउं की बात कर रहा हूं चलिए कोई बात नहीं है। कम ही सही है। तो रेखो समझान मालो टीन में क्या है कि तीन में मालो वाँ पर फंखे लगा रखें दो तीन। समझान भैस भी वहाई पर रहती है आज को समझान तो चार भैस बांद रखी है। उसमें खोद के डाल देगी पुरे से मिटी है कच्ची-मिटी तो खोद के डाल देगी नो पुरे कच्ची-मिटी को यह है यूं पुदापानी करकर करकर और आजए घंटे के लिए आप वहाँ पे थे भी नहीं आज़ा गिंटे ऐसी रेंडम मोसान करके रही जब आकर देखोगे क्या तैस में खाट वाट पड़ी हैं दो भी तोड़ दी है अरे बालो किसी की भाही तोड़ दी किसका पाया तोड़ दिया अरे बालो तो आके तबाही मिलेगी है नहीं अपूर आगे रुखड़ा पड़ा है थापक लेकर उसे सही करना है एक समान अरे तुर्ष कमतलों के थे अपड़ा है तो वही नहीं का स्मधान हा खोड़ा सबस्काइब से कर स्क्रैत पाया utilized थ्याकि में परन्तों अगर अंगर ने माझन के उच पैudo से निस वारा अपकर संख्ल्ध था एक समधा न है, metal की तब उन्हें बांद देंगे तो character बंद गी तो space कम मिला है, चाहत तो वहाँ भी है हरकत तो वहाँ भी करेंगी वो तो उनका attitude तो ऐसा ही RSM बंदे के बार भी, पर बात ही कि space कम होने से random motion जादा नहीं कर रही है यह कर नहीं पा रही है करती तो नहीं बहुत समधा ना, तो क्या space का भी random motion पर अशर पड़ रहा है किसी molecule माल, highly excited molecule है, भाले वो highly excited है घुमने की बहुत चाहत है पास उसरे को जब space ही जादा नहीं दिया आमने, space ही जड़ासा दिया तो entropy तो जड़ासी दिखाएगा वो और अगर उसके energy लोग चाहिए तोड़ा कम भी हो अगर से space ज़्यादा दे रखा है तो ज़्यादा कुदा फांदी करेगा अरे समझा आया तो अचले कि एंट्रोपी का लेवल आपको randomness ज़्यादा नहीं जड़ाएगी तो entropy भी जड़ाएगा आने के लिए राये नहीं चले सर जी बाद आते हैं यहाँ पर क्या रेको अब यहाँ पर जो आईसो बारीक लाइन है one bar वाली प्रोट कर रहा हुँ मैं आप universal diagram प्रोट्च मैने इह दीखा रखियें था रों यह दिखा रहे हैं तीन सबसे पहले कि आठभाई बार प्रोकर पहले में तो अब ध्यान देना यहां तोड़ा सा मामला गड़बाड है, तो अमालो 40 degree का पानी अगर आप पे पास है, तो 40 degree का पानी यह नहीं पानी है, तो टैंसर भी इतना को ज्याजा नहीं है, और लिक्विड है तो वोलूम भी कम यह लिक्विड का तो असले एंट्रोपी भी कम औ अब 1 से 2, आप 40 degree temperature बढ़ा के 100 degree का दोगे, तो अलगेगा तो जब इस लिक्विड का temperature बढ़ाओगे, तो temperature बढ़ेगा तो ऊपर चलोगे, तो temperature बढ़ेगा, तो molecule का excitement level बढ़ेगा, लिक्विड किसमें temperature डोमिनेंट होता है, तो volume भी बढ़ जाएगा, तो space भी थोड़ा ब तो कभी entropy घड़तो नहीं सकती, घड़तो सकती नहीं कता, यह तो guarantee है, बढ़ेगी, बढ़ेगी, अरे बोलो, चली तो सर जी यहां से आजाएगा, 1 से 2 ऐसे, ऊपर चड़ता हो जाएगा, यह आ गया, 1 से, यह 40 degree का पानी है, और यह 100 degree का पानी है, यानि saturated पानी है, अब 2 से 3 से 100 degree रहेगा, बात तीन पॉइंट पे आजाएगी वैपर, और वैपर के पास में वोल्यूम भी, एक लिटर पानी में गर एक लाख मोलिकूल है, तो जब वैपर बनेगी, इस वैपर में तो एक लाख रहेंगे, बात वोल्यूम कितना गेर के रखेंगे वो, अरे सर जी, ब करेंगे वो, यानि एक वैसे ही दंगई है, भैंस, सिंग मारने वाली भैंस है, फे उपर से गुल्ला चोड़ दिया, अरे समना है नहीं, जो सलिए वोल्यूम भी बहुत तगडा मिल जाएगा, और हीट तो सप्लाई करी रहे हो, अब लाटेंटी साही आप जोब तो वही कर अर्जंटर लाइन के बापना, तो और जंटर लाइन के बीच में किरिंक मारना पड़ेगा, क्यों एंटरोफी का तम ना बढ़ देगी, है यह नहीं, तो सब्सक्राइब तो से ठीरी प्रोसेस आ गया, अब तीन से चार, 100 डिगरी की वैपर का टेंटर बढ़ा के 620 करना है अब फिर चेंज नहीं होगी, अब सेंसिबल इट सप्लाई करोगी, तो टेंप्चर बढ़ेगा तो ऊपर की सेड में रूख करेंगे, और वैपर को हीट सप्लाई करने होगे, तो एंटरोफी भी में सा बढ़ती है, तो साजी अब आप ऊपर को जाने लगे, बताए नहीं समझाया क्या, प्रेसर तो कोस्टेंट रहता ही रहता है, हर पॉइंट पे हो तो, वा तो टू से तरी को दूरान टैंप से धी कोस्टेंट है, इसलिए तो और रिजंटल लाइन आई है, क्रिंक लगाओ या ना लगाओ तुमारी मर्जीर, समझा ना कोई ज्यादा बो चल्ड अब इसके बार तीन बार के बात कर रहें, अब तीन बार प्रेशर के जितो क्या होगा, यहां पर वही चालीज दीडीडी का पानी है माल लो, प्रेशर बड़ा तो हल्का फुल्का माल लो टैंसर बढ गया, एंट्रपी चेंज होगी, तो माललो यहां से स्टाट कर तो असलिए क्या है आप वन से टू पे जाएंगे वन से टू तो ऐसे टैंसर भी बढ़ेगा एंट्रोपी भी बढ़ेगी क्या कि फेट चीज तुड़ा ही लिक्विड ही है तो टू कोंट पे क्या जाएगा सैटुरेक्टर लिक्विड अब मुझे इंजाजा लगाना है कि इ यह 118 डिक्री का सचैटुरेट्टर है और यह 100 डिक्री का सचैटूरेक्विड की केस मेट टैंप इसे हावी रहता है तो क्या टू प्व्वोल्युम बढ़ जाएगा तो space थोड़ा सा बढ़ गया नहीं चलिए space बढ़ गया तो temperature भी तो ज़्यादा है excitement level ज़्यादा है गरमाट ज़्यादा है 114 degree की तो random motion की चाहत भी ज़्यादा है और थोड़ा सा volume increase हुआ है degrees तो नहीं हुआ increase हुआ है प्राइसा बढ़ने का फैस्त पढ़ता निस्टिए? तो गारेंटी है कि थोड़ा एंट्रोपी ज्यादा मिलेगी? कि आया नहीं एंट्रोपी जादा मिलनेगा तैंप तो जादा तो ऊपर तो जाए गाई जाए पूंट एक तो तरक ओपर मिलेगा तो तूपोंट से तोड़ा आगे किसके गाई या नहीं बात पकड में आई यह साजी इसका मतलब समझ गया किया होने वाला है तो यहां से अगर देखो तो प्यारे बच्चों मुझे ऐसा लग रहा है कि तूपोंट यहां पर जाएगा समझान अरे बोलो यह से थोड़ा आगे किसकेगा या नहीं एक तो थारा दीगरी टैंपनेचर है और वॉल्म भी थोड़ा बढ़ जाएगा एक साटमेंट अल्रेडी बढ़ावा है एक तो थारा का तो एंट्रोपी जादे ही सोग करेगा या नहीं यह स्थासले आगे किसक आगे किसकने लेगा प्रेशा बढ़ाते ही वन बार तीन बार करते ही अब तू से थ्री यह साटुरेटर लिक्विड जब कनवाट होगा साटुरियर अब फटरनाक तरीकी से एंट्रोपी बढ़ेगी टैंप्टर कोस्टेंट ही रहेगा तो पार तो तो तीन पुइंट पर बड़ाबर हो गया नहीं देखते हैं तो पहले तो इस साटुरेटर वैपर है यह भी वैपर ही है पहुत तो एक सोट थारा डिगरी है तो फी महमाना के मौलिकी उल्ट और जादा गरम है तो घूमने की चाहत जादा है पहुत वैपर के केस में प्रैसर डोमिनेंट होता और प्रैसर हावी तो वोल्यूम और नॉर्मल कमनी अच्छा खासा कम तो भले थोड़ा सा भैस ज्यादा दन गई है पस इस बार तो दो दीवारों के बीच में बांदा है कितना कुदेगी तो अवरॉल एंट्रोपी क्या हो जाएगी कम समझा ना इस पेस कम हो गया बले एक सेटर कूदने की चाहत जादा है जब जगाई नहीं रही जड़ा साटी ने उसमें बांद रखी है इधर भी जाएगी तो इधर जाएगी इधर जाएगी दिवारों जाएगी तुछ ए रसा नहीं जाने देगा अब गहां समें थोड़ नहीं परण दिलकी ंजीं एक समझ खाना तुझे समझ आ है तो बात समझ आ रही है अब क्या कर रही है तो लोजी क्या कह रहा है कि थीन पॉइनटे श्र्टर अब तो समझ गया मैं ना है अब तो समझ गया अब तो थीन समझाने के जरू था क्या है यह समझा आगया लोजी पगड़ा आगया पैटरन समझ लिया कि यह वाला पॉइंट तो आगे फिसकेगा और यह पीछे वही काम चल गया थी और कहीं प्रेसर आशा है जहां पर दोनों का मिलन और वही क्या है अब समझाए और गारेंटे फिर वह जर आ रहें समझा ना तो सड़ इसका उंतलब यहां से कर देखो तो आप कुछ ऐसा कह सकते हैं कि अगर मिला ओगे तो यहां पर बहुत सारे आएंगे माल लो यह कोई प्रेसर लाइन ऐसे आएंगी सजी यहां पर अरे बोलो और यहां पर एक प्रेसर लाइन ऐसे आजए कि यहां पर मिल गाएंगे, तो ऐसा कुछ द्रामा यहां पर देखने को मिलेगा, और इन सभी पॉइंट को मिलाएंगे, समझा न, तो यह कहानी ऐसे दिखाई देगी आपको, बताए बच्छो बात के लिए रहा है नहीं, अब इस वाले प्रेशर को बताओ क्या कहेंगे, आप बताए बच्छबास समझ आए रहा है, यानि सर्जी टी एस डियाक्राम पर भी हमेशा एक डॉम ही पराप्त होता है, डॉम ही पराप्त होता है, राइट और रॉम, चाले, तो सर्जी अब थोड़ा सिस्टेमाटिक करके से ड्रो कर लेते हैं, यानि अब कंक्लूजन पढ़ चाले, तो देखो प्यारे बच्छो, क्या टी एस डियाग्राम ऐसे मिलेगा, राइट और रॉम, तो यहाँ पर यह क्या है, क्रिटिकल पॉइंट, दिस इस दा, क्रिटिकल पॉइंट, यह, फिर भी होगा, एक दम से ही करोट हो जाएगा पानी, लाटेंट इसके उपर भी जीरो होगी, यहाँने 229 बार तो पहली रीडिंग है, अगर 225 कर देंगे तो इस पे भी लाटेंट इस जीरो मिलेगा, यह वो सबसे पहला पॉइंट है, हाई प्रेशर का, जहाँ पे प्रेशर बढ़ाते बद सबसे पहली लाटेंट इसके उप अगर अगर प्रेशर ले जाएंगे तो भी लाटेंट इस जीरो ही रहेगी, चाहे कहीं तक बढ़ात के ले जाओगा, हाँ जी वो मिनिमम है विलेगा, इसके उपर कहीं चले जाना हमें से लाटेंट इस जीरो है अगर नीचे जीरो नहीं होगी, यह बाउंडरी लाइन है, और बाउंडरी कोई देखना जरूरी है, इसके नीचे लाटेंट इस नोट जीरो ऊपर जीरो और इसके खुद भी जीरो है ना, यस, चले बाउंडरी तो इस इस दा ग्रिटिकल पॉइंट, समझ आया, अंदर भाईया लिक्विड पलस, वैपर मिलेगा, यहां पर क्या मिल इस साथुरेटिड लिक्विड लाइन, इस के बाद दूसरा पॉइंट देखो, तो प्यारे बच्चो जो टी-स डियाग्राम आपने बनाया है, यह रहा प्रिटिकल पॉइंट, राइट, यह यहां पर देखे, तो दौम के अंदर horizontal line पर आप्ट हुई है और जो यह horizontal line है बच्चो यह isothermal भी है और iso iso बारिक तो होती ही होती है तो कोई बड़ी बात नहीं पर अप्ला ही हो गई है तो इसका मतलब सर्जी यहां भी वो कि इनसाइड दा डॉम इनसाइड दा डॉम दा होरिजोंटल दा होरिजोंटल लाइन्स आर आइसो बारिक आज वेल आज आईसो थर्म आइसो थर्मल यह आईसो थर्म कहें एक ही बात है आज वेल आईसो थर्मल ओंदा टी एस पी एस डायागराम बोलो बच्चों यहां तक की पूरी बात समझाई यह नहीं तो बस बाकी तो वही फिवी डियाग्राम के कोपी पेस्ट है अ है न यह टी-वी टियाग्राम का तो तो दियाग्राम भी डॉम के तरीके से यह बना और क्या हो बना है आपको पूरा समझ आगी है वहीं वहीं कृटिकल पॉइंट पर वही ड्रामा-laven जीरिऊ हैं है सब पेको कोई T S diagram है और यहां पर यह dome आपने बना दिया, T S diagram पर अगर कोई पुछे के constant pressure line , जख़ह यहां पं पर चलना पर आइसे चलती है पी यहांक पर और यहां पर और एक राग यहां पर ऐसे चलती है बालो आइसो बार इक लाइन यहां पर ऐसे चलती है ऊपर कес जाद में ज्यादा आइस बार को यहां आइसा तो वीश बार 14 बार कीए ऐ खीमिशा और:" क्लियर और नौट और देख इतना जानते के टूट 20.9 बार से गदो कहां उपर जाने की उपा था भई boiler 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 blast मार जाएंगे काम का समझा न हिंदुस्तान में भी starting लोरी super critical की चले या था कि पूरी कहां के लिए रहा है नहीं कर दो यहां पर यहां पीच में और जंटा लोगी बतावा है यहां से चली गई है अरे बोल भाई ऐसे कुछ इस तरीके से मिलेगा आई होप आपको यह पूरी बात समझ आ चुकी है टीच डियाग्राम भी आपको डिटील में समझ आ गया अधा यह नहीं दोनों डो मी बले अरे यह समझ आया यह नहीं लेको फिरी हैंड जब ड्रो करते हैं तो डोम में कुछ जाद अंतर आता नहीं आता रहता लगता है पीवगी यह है और तीच बी आपको फिरी हैंड पर काम करना आ बाके स्लोप यहां भी इसीखा ज़ाधा हो यह मर्द का हाथ है तो इतना तो नहीं वैक्टा तो असले क्या कम से कम इतना तो बॉली सकते हैं के सर जी समझा ना कि इसका स्लोप जादा और देखो इसका अपने आप कि इतना तो खहर मेजरमेंट इंजिनर के आत मोई जाता है जो पिएज ड्याग्राम लोग कुछ इन्वा आ जाता है बस इतना अंसर है देखा अंतर समझा तुम फैरली में समय है थोड़ा सा स्च्रम भी था जाता हैイ यह थैसा बन जाता है तोड़ा सा ऐसा बन जाता है ऐसा ऐसा Crash समझा न हल्काता अंव прंसा थोटहर न ही अंकर कर तो यह जोंड़ा है तो समय मान जाता है में थां है हम तब फॉर्मूली से चीज़ी निकालेंगे न बंद कर दे चले बताई यहां तक की काल नहीं समझ आई चले बचो तो लेक्टर यहीं पिस हम आप करते हैं और पांच मिनिट का ब्रेक लेलो उसके बाद नक्स्ट लेक्टर हमें स्टार्ट करेंगे हम चाहिछ प्रेक कालेंगे